तो लगतार इस्रेल पर हमले हो रहे हैं, सिर्फ हिजबुल्ला यह हमले नहीं कर रहा है, बलकि इस बार चार तरफ से इस्रेल पर हमले हो रहे हैं, यह हमले कहां कहां से हो रहे हैं, एक बार इस्रेल हमला करता है, फिर हिजबुल्ला की तरफ से हमला होता है, और आप तो चौत चौतरफा हमले हो रहे हैं, कौन-कौन इस हमले वे शामिल है, इस्रेल किस तरह से इनका जवाब दे रहा है, बाचित करने के लिए मयंक मेरे साथ चुड़गाए है, मयंक अब बताया जा रहा है कि सिर्फ हेजबुल्ला की तरफ से ही हमले नहीं हो रहे हैं, जो हमले पीछे आप तो कहा जा रहा है कि चौतरफा हमले चेल रहा है, इस्रेल कहां कहां से हमले हो रहा है हमारे दर्शुक को बताएं आपने पिछले 10 महीने के सबसे बड़ा अटैक जो है वो इस समय जारी है और जो चौतरफा हमलों की बात कर रहे हैं अगर वो हम बताएं तो देखिए उत्तरी इस्राइल पर लेवनन से हिजबुल्ला जो है वो हमले हो रहा है तो अगर लेवनन वाला बॉडर देखे तो व अगर हम दक्षणी इस्राइल की बात करें तो लाल सागर से हुती जो है वो उसने भी रॉकेट से इस्रेयल पर हमले शुरू कर दिये तो तीन तरफ तो यह हो गया और अगर उत्तर पूरी इस्राइल की हम बात करें तो उत्तर पूरी इस्राइल में सीरिया से हमले हो रहे है और सीरिया में जो इस्लामिक रेस्टेंस है यह जो है लगातार इसराइल को निशाना बना रहा है तो आप देखिए यह पहला मौका है जब इसराइल मानो चारो तरफ से घिर चुका है जो आप कह रही थी और जबर दस्त हमले हो रहे है और निलू ऐसा कहा जा रहा है कि अभी लेकिन इसका इसनाल ऑपा कह स्टमाल हमास ले तेल अवीव पे डावीफ पे फायर किया गया और इसका एक वीडियो भी वएक हमास तरह बहुतार ऑख ही हुआ हमास कि हडिक है कि जो घधूले जो पिछला घिजबूल्रा की तरफ से हुआ है जो पिचला हमला नुकसान हुआ है इस्राइल के उसमें एक एरबेस वो एरबेस है निलू जहां से फाइटर प्लेंस ने उडान भरी थी और फुआज शुकर जो है हिजबुला के जो कमांडर थे इनको इनके उपर जब अटैक किया गया इनको जब निशाना बनाया गया इनकी हत्या की गई त तो बकाइदा हिजबुला ने इस्रेयल के कई ठीकानों की रेकी की है और जो हम देख रहे थे कि काफी समय लगा एक प्लान तयार हो रहा था बकाइदा इस्राइल में रेकी हो रही थी कि कहां से निशाने कहां पे निशाने बनाने है कहां पे इस्रेयल की आर्मी है कहां पे उनकी हतियार रखे है और उसको Hezbollah ने निशानाया बनाया है और एक अभी Neosrallah जो चीफ है Hezbollah के इनका एक वीडियो भी जारी किया गया पिछला जो हमला हुआ Hezbollah ने जो हमला किया उसके बाद और उसमें Neosrallah ने ये बॉनाया कि जो फौाज शुक्र थे और पूरे इलाके में एक जो समिकरण है वो बनाये रखना बहुत जरूरी था, ऐसा नहों कि इस्राइल जो है उसको डॉमिनेट करने लगे, इसलिए यह जवाब देना जरूरी था, और हमने नसरल्ला, हमने जो फुआज शुकर का जो है बदला ले लिया, इस तरह का वीडिय का और कहा यह जा रहा है कि जो हिजबुल्ला की तरफ से रॉकिट भी दागे गए या हमला किया गए इस्रेल पर वो रहाइशे राकों से किया जा रहा है, उनका कहना है कि रहाइशे राकों में अस्वतार, स्कूलों के पीछे चिपकर यह सब को चो रहा है, हम नहीं चाहते कि वहां के लोग मारे जाए लेकिन हम भी अपने आपको प्रोटक्ट करना चाहते हैं और कही ना कही हमारी कोछिश यह है कि अगर हमें आप दुखसान पहुचाएंगे तो हम भी आपको बख्शे रहा है इस्राइल ने भी देखिए हिजबुल्ला के जो रॉकेट अटैक हुआ थी उसमें शायद एक जो बंधक थे उनको छुड़ा भी लिया गया और वहां पे कवजबुल्स जो है वो बंबारी जारी है वैसी वेस्ट बैंक का जेनिन इलाका है यहां पे जो है इस्राइल की ग्राउंड फोर्स जो है वो अंदर गुसी है और टैंक से भी हमले कि गहें अज़राईल की ग्राउंड फोर्स अंदर दाखिल हुई है क्योंकि अब ही हमने देखा कि जब इस्रेल की तरफ से पहले ह्जबुल्ला ने हमला की अरववार को दे रहा जिस तरह के हामले हुए फिर इस्रेल ने अपनी तरफ से पूरे दमखं़ के साथ हमला किया है अगर हमें जरुवत पड़ी तो हम लेबनान के अंदर तक दाकिल हो जाएंगे, हमारी पूर्से दाकिल हो जाएंगे, इस तरह की धंकी भी नेतन गाहू की तरफ से ती गई है, इसराइल की रणनीती बिल्कुल साफ है, पहले से ही कि अगर उन्हें इस बात की कन्फरमेशन मि बिल्के जाती है मुसाट से कि उनके उपर किसी भी तरह का स्ट्राइक रोकेट से चाहएंगे, तो इसके पहले की सामने वाला दुष्मन हमला करें, इसरेल उसके उपर पहले से हमला कर देता है, तो देखिये यह जो हिजबुलह ने अटाकिया, उसका जबर्दस पलट बार जो है वो इसराइल की तरफ से किया गया है अब लेकिन देखना ये है कि अगले 24 गंटे में क्या या 24 से 48 गंटे में क्या जो प्रॉक्सी है इरान की इनकी तरफ से किस तरह से जो है वो बात आगे बढ़ती है अच्छा नीलु एक बड़ी गौर करने वाली बात ये भी है या जो हमने बताया कि चार तरफ से इसराइल घरा हुआ है और ये चारो तो लड़ी रहे है इसके अलावा एक बहुत चौकाने वाली ख़बर आई है और वह ख़बर ये है कि जो नौर्थ कोरिया के तानाशा है किम जोंग जो है इन्हों ने ये हिजबुला की मदद के लिए ख जा जा रहा है कि ये जो हतियारों की खेफ है ये रश्या पहुचाई गई नौर्थ कोरिया जो है इसे रूस पहुचा रहा है और इसका इस्तमाल ना सिर्फ युक्रेयन के खिलाफ हो रहा है बल्कि इसका इस्तमाल जो है वो अब इस्रेल के खिलाफ भी हो रहा है और पहले ही सामने आया है, जिसमें दिखाया जा रहा है कि Kim Jong जो है, वो system को देख रहे हैं, कि किस तरह से जो है, multiple rockets जो है, वो fire किये जा रहे हैं, उसी तरह से जो है, suicide drone, आज कल देखिए कि यह suicide drone, जो है, बहुत ज़ादा इनका इस्तमार हो रहा है, और इस युद्ध में, खासो इसरेल को एक, कह सकते हैं, plane दिया है, या युदवर्ट, F-35I, उसके बारे में आप हमारे दर्शकों को बताई है, यानि यहां पर हतियारों का प्रदर्शन भी जबरदस्त तरीके से, आपके पास अगर यह हतियार है, तो मेरे पास यह हतियार है, इसकी होड भी यहां पर एक से बढ़ कर यहां पर दिस्ले किये गए एक तरह से कहले है, जिसका आप जिकर कर रही है, वो F-35I plane है, यह अमेरिका की तरफ से जो है, इसरेल को यह fighter planes दिये गए है, और जो अभी Hezbollah पर अटेक हुआ लिबनन के अंदर, उसमें कहा बताया जा रहा है, कि सौ से इसका जाए हावा में हावा में रिफियल किया अटाया, तरह यह वे विद्धा की पर जाए है जिए फॉल दालागा जाए है, जिए जए ज़रुवत नहीं थी लिए लिए और भी आप लिएया जाए कि लिए लेबनान के सिमा अंदर एयर स्पेस में गया तो यह एक पर कार जादा हतियार है कौन कितना एड़ान्स है तो यह एक मैसेस था एक वीडियो था जो इसराइल की तरफ से रिलीज किया गया अब देखिए इसी कड़ी में जो यह ड्रोन्स है जो आप अपता रहे हैं जो आप अपने देखा कि रूस पे एक इमारत पर हमला हुआ था रोस्टो सबब बने हुए है और दूसरी एक बड़ी चीज यह है कि यह कहा जा रहा है कि एरान ने अपनी प्रोक्सी जितनी है हुटी हमास हिजब ला इनको फ्रीहंट दे दिया है अच्छा यह एक खबर आई है कि पिछले कुछ समय से यह था कि ऐसा कहा जा रहा था कि एरान यह चा दिया गया है कि आप जैसा चाहें वैसा इसरेयल पे हमला कर सकते हैं उसी का नतीजा था कि यह जो पिछले दो दिन पहले जो इसरेयल पे एक बहुत बड़े पैमाने पर हमला जो हुआ देखा गया है इस कबर पर लगाता है हमारी नसर बनी रहेगी आप बने रहे हैं हमारे साथ